फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Nursing Trends चैनल पे। मैं राकेश प्रजापत आपके लिए लेके आ गया हूँ Nursing Trends क्वेश्चन का वीडियो नंबर 25। ये क्वेश्चन सभी अपकमिंग नर्सिंग एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो एंड तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और इन क्वेश्चन और आंसर को समझिए। आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। The period between the entry of agent of disease and before appearance of clinical sign is known, यानी किसी भी डिजीज के एजेंट का बॉडी में एंटर करने से लेकर उस बीमारी के क्लिनिकल साइंस अपीयरेंस होने तक का जो टाइम है उसको क्या कहेंगे। ऑप्शन दिए गए हैं prodromal period, pre clinical period, incubation period या फिर ससेप्टाइल पीरियड। तो ये कहलाएगा incubation period. Option C is right. Next question लेते हैं। To study of distribution of disease in community is termed as. Community में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिजीज की स्टडी को क्या कहेंगे? पैथोफिजियोलॉजी, ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी या एपिडेमियोलॉजी या फिर सोशियोलॉजी। तो कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिजीज की स्टडी को कहेंगे epidemiology. Option C is right. Next question लेते हैं friend. Which of the following is not a component of epidemiological triad? Epidemiological triad का कौन सा कंपोनेंट नहीं है? एजेंट, होस्ट, सर्वेलांस और इन्वायरमेंट। तो फ्रेंड्स एपिडेमियोलॉजिकल ट्राइड में तीन चीज़ें आती है जिसमें एजेंट, होस्ट और इन्वायरमेंट होता है और सर्वेलांस नहीं होता है। तो option C is right. Agent यानी पैथोजेंस जिसके द्वारा बीमारी होती है, होस्ट यानी इंस्ट्रिक फैक्टर जिसमें बीमारी होती है, और इन्वायरमेंट यानी एक्सट्रिंसिक फैक्टर यानी ये भी जो बाहर का वातावरण है बीमारी के लिए सूटेबल होता है या नहीं होता है। तो ये तीनों चीज़ें हैं वो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Floating tip of iceberg of disease represent. Iceberg का जो फ्लोटिंग टिप है, जो ऊपर दिखने वाला पार्ट है, वो बीमारी के किस पार्ट्स को रिप्रेजेंट करता है? तो सबसे पहले आइसबर्ग थ्योरी है वो क्या है वो समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स जब समुद्र में कोई भी आइसबर्ग तैरता है तो उसका बहुत सारा जो बड़ा हिस्सा है वो समुद्र के अंदर रहता है, वो दिखाई नहीं देता है, ऊपर का कुछ जो पार्ट होता है वो हमेशा दिखाई देता है। तो क्वेश्चन में पूछा गया फ्लोटिंग टिप ऑफ आइसबर्ग, यानी जो आइसबर्ग है समुद्र में तैर रहा है उसकी थ्योरी लेकर यहाँ पे दिया गया है कि जो आइसबर्ग है उसका जो ऊपरी पार्ट जो हमें आंखों से दिख रहा है वो किसको रिप्रेजेंट्स करता है कम्युनिटी में। तो ऑप्शन दिए गए हैं clinical cases, undiagnosed cases, carrier या फिर इंक्यूबेशन पीरियड। तो जो फ्लोटिंग टिप होता है आइसबर्ग का वो हमेशा क्लिनिकल केसेज को शो करता है, रिप्रेजेंट करता है। ऑप्शन ए इज राइट। देखो आगे समझा देता हूँ।
According iceberg of disease concept, a small floating tip of iceberg represents clinical cases. तो जो आइसबर्ग का फ्लोटिंग टिप होता है वो क्लिनिकल केसेज को रिप्रेजेंट्स करता है। क्लिनिकल केसेज का मतलब जो केसेज फाइंड आउट हो गए हैं वो क्लिनिकल केसेज होते हैं। और and submerge portion represent hidden या undiagnosed cases of disease into community. और जो आइसबर्ग का सबमर्ज पोर्शन यानी जो पानी के अंदर डूबा हुआ पार्ट होता है जो हमें दिखाई नहीं देता है, वो हिडन केसेज या अनडायग्नोसिस जो बीमारियों के केस होते हैं कम्युनिटी में उनको शो करता है। मतलब यह है कि कम्युनिटी में बहुत सारी बीमारी होती है जो कि क्लिनिकली कम ही रिप्रेजेंट होती है, क्लिनिकली उनका जो फाइंड आउट है वो कम होता है, जबकि कम्युनिटी में डिजीज बहुत सारी होती है। ये आइसबर्ग की जो डिजीज कॉन्सेप्ट है वो मूलतः यही भावना कहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friends. An individual capable of infecting other without presenting any sign and symptom of the disease, यानी एक इंडिविजुअल, एक व्यक्ति या कोई भी एनिमल जो कि किसी भी बीमारी से दूसरों को इन्फेक्टेड कर सकता है, लेकिन उसमें खुद में उस बीमारी के साइन एंड सिम्टम्स है वो नहीं होते हैं, तो उसको क्या कहेंगे, उस एजेंट को क्या कहेंगे? तो वो होगा एजेंट या फिर कैरियर या फिर होस्ट या फिर ससेप्टाइल। तो फ्रेंड्स यानी वो इंडिविजुअल या इंडिविजुअल में जैसे मैन, फीमेल या फिर एनिमल या कोई भी हो सकता है जो कि खुद किसी बीमारी से साइन और सिम्टम शो नहीं करता है, उसमें वो बीमारी नहीं होती है, लेकिन वो दूसरों को उस बीमारी से इन्फेक्टेड कर सकता है, तो उसको कहेंगे कैरियर यानी वाहक। Option B is right. Next question लेते हैं friend. India's population crossed one billion marks on. India की जो पॉपुलेशन है वो एक बिलियन यानी सौ करोड़ कब हुई थी, सौ करोड़ के मार्क्स को कब पार किया था? तो इंडिया की पॉपुलेशन है वो 11 मई 2000 को 100 करोड़ हो गई थी, एक बिलियन हो गई थी। Option B is right. Next question लेते हैं। Nosocomial infection means which occurs from. Nosocomial infection का मतलब वो कहाँ से उत्पन्न होता है, हॉस्पिटल, कम्युनिटी, बोथ और नन। तो नोजोकोमियल इन्फेक्शन है वो हॉस्पिटल से मिलता है। Option A is right. Hospital acquired infection, nosocomial infection को हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन भी कहते हैं। Common type of nosocomial infection is UTI.
और जो नोजोकोमियल इन्फेक्शन है, हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन है, उसका जो कॉमन टाइप होता है वो होता है UTI, urinary tract infection. And common organism of nosocomial infection is Staphylococcus aureus. और जो नोजोकोमियल इन्फेक्शन है उसका कॉमन ऑर्गेनिज्म होता है, जो मुख्य ऑर्गेनिज्म होता है वो होता है स्टेफाइलोकोकस ऑरियर ऑरियस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend, sex ratio is defined as, लिंग अनुपात को किस तरह से परिभाषित करेंगे? ऑप्शन दिए गए हैं, the number of male per thousand births, option B the number of female per thousand births, the number of male per thousand female, या फिर the number of female per thousand male. तो option D is right, the number of female per thousand male, यानी एक हजार आदमियों पे कितनी फीमेल है वो कहलाएगा सेक्स रेशो, लिंग अनुपात। Option D is right. According to, uh, 2011 census sex ratio in India is उन्नीस सौ तैंतालीस फीमेल पर एक हजार मेल। तो 2011 की जनगणना के अनुसार प्रति 1000 पुरुषों पे नौ सौ तैंतालीस फीमेल है, महिलाएँ हैं। ये नौ सौ तैंतालीस है वो 2011 की जनगणना के अनुसार सेक्स रेशो है इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, the most important cause of population explosion in India during last decade was, यानी पिछला जो दशक था उसमें पॉपुलेशन एक्सप्लोजन यानी जनसंख्या वृद्धि का सबसे मुख्य कारण क्या था? High birth rate, high death rate, low death rate या फिर लो बर्थ रेट। तो जो पिछला दशक था उसमें पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का जो सबसे मुख्य कारण था, जनसंख्या वृद्धि का जो सबसे मुख्य कारण था वो था high birth rate. Option A is right. Next question लेते हैं friend, in hospital waste management plastic bag of which colour is not used. Hospital waste management में किस कलर के प्लास्टिक बैग है वो यूज नहीं किए जाते हैं? ग्रीन, ब्लू, येलो या फिर रेड। तो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट में blue colour, yellow colour, red colour and black colour के बैग या फिर डस्टबिन यूज किए जाते हैं। ग्रीन कलर के कभी भी यूज नहीं किए जाते हैं। Option A is right, green. और हॉस्पिटल बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में सुबह मैं एक वीडियो भी देने वाला हूं जिसमें लेटेस्ट चेंज क्या किए हैं एम्स ने, वो सारी चीज़ें बताने वाला हूं, तो सुबह का वीडियो जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, In India which of the following function as first referral unit? India में फर्स्ट रेफरल यूनिट के लिए कौन सा संस्थान है वो काम करता है? फर्स्ट रेफरल यूनिट है वो कौन सी है? Sub centre, primary health centre, community health centre या फिर रीजनल हॉस्पिटल। तो इंडिया में जो फर्स्ट रेफरल यूनिट होती है वो होती है community health centre C H C. Option C is right. The population served by sub centre in plain area. साधारण एरिया में एक सब सेंटर है वो कितनी पॉपुलेशन को सर्व करता है या कितनी पॉपुलेशन पे प्लेन एरिया में एक सब सेंटर होता है? ऑप्शन दिए गए हैं हजार, पाँच हजार, तीस हजार या अस्सी। तो प्लेन एरिया में, साधारण एरिया में जो सब सेंटर है वो पाँच हजार की जनसंख्या पे होता है। और पूरी डिटेल बता देता हूँ इसमें option B is right. In hilly area sub centre cover तीन हजार पॉपुलेशन। जो पहाड़ी एरिया है उसमें तीन हजार की पॉपुलेशन पे एक सब सेंटर होता है और प्लेन एरिया होता है, साधारण एरिया होता है उसमें पाँच हजार पे एक सब सेंटर होता है। और पीएचसी प्लेन एरिया में तीस हजार की जनसंख्या पे एक पीएचसी होती है और हिली या पहाड़ी एरिया में बीस हजार की जनसंख्या पे एक पीएचसी होती है। और सीएचसी है वो अस्सी हजार से लेकर एक पॉइंट दो लाख यानी एक लाख बीस हजार तक की जनसंख्या को कवर करती है सीएचसी। प्लेन एरिया में एक, एक पॉइंट दो लाख तक की जनसंख्या को कवर करती है और पहाड़ी एरिया में अस्सी हजार की जनसंख्या को सीएचसी कवर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend. An anganwadi worker serves to what size of population. Anganwadi जो वर्कर है वो कितनी पॉपुलेशन पर होती है? तो आंगनवाड़ी जो वर्कर होती है वो हजार पॉपुलेशन पर एक होती है। Option A is right. Next question लेते हैं। Bhore committee is also known as. Bhore committee को किस नाम से भी जाना जाता है? Health survey and development committee, health survey and planning committee, hospital review committee, Mudaliar committee. तो जो भोर कमेटी होती है उसको जाना जाता है health survey and development committee. Option A is right. Bhore committee was constitute in 1943। Bhore committee है वो उन्नीस सौ तैंतालीस में बनी थी और इसके चेयरमैन थे A L Mudaliar. A L Mudaliar इसके चेयरमैन थे। Next question, Kartar Singh committee is also known as. Kartar Singh committee को किस नाम से जाना जाता है? Multipurpose वर्कर कमेटी या फिर health survey and development committee, health survey and planning committee या कमेटी फॉर मेडिकल एजुकेशन। तो जो करतार सिंह कम्युनिटी थी उसको जाना जाता है multipurpose worker committee. Option A is right. Concept of multipurpose health worker was given by Kartar Singh committee. जो मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर का कॉन्सेप्ट था वो करतार सिंह कमेटी के द्वारा ही दिया गया था, इसीलिए इसको मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर कमेटी है वो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend, T N A I was established या फिर फॉर्म्ड इन। टी एन आई का जो निर्माण कब हुआ था? तो टी एन आई जो है उसका निर्माण हुआ था 1908 में। Option A is right. T N A I का निर्माण हुआ था 1908 में। टी एन आई क्या है? Trained nurses association of India. Trained nurses association of India. Next question लेते हैं, first national health policy was formulated या फिर announced in which of the following year. First national health policy जो प्रथम राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति है वो कब अनाउंस हुई या कब बनाई गई थी? तो जो प्रथम राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति है, जो फर्स्ट नेशनल हेल्थ पॉलिसी है, ये उन्नीस सौ तिरासी में बनाई गई थी। Option B is right. And revise national health policy announce in 2002। तो जो रिवाइज नेशनल हेल्थ पॉलिसी थी वो 2002 में फिर से बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, International Council of Nurses ICN was formed in. International Council of Nurses है वो कब बनाई गई थी या कब बनी थी? तो जो आईसीएन है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज ये 1899 में बनी थी। Option A is right. Word nursing was defined by ICN in 1973। जो जो वर्ड नर्सिंग है जिसके बारे में अपने सभी बात कर रहे हैं, जिसमें जॉब कर रहे हैं, इसको ICN International Council of Nurses ने 1973 में परिभाषित किया था। ये क्वेश्चन भी आता है। और आईसीएन का हेडक्वार्टर है ये जिनेवा में है, हेडक्वार्टर जिनेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, Women's Day celebrated on. Women's Day कब मनाया जाता है? तो 18 मार्च, सॉरी 8 मार्च, 28 फरवरी या फिर 11 जून। तो फ्रेंड्स जो वुमेन्स डे होता है वो मनाया जाता है eighth March. Option B is right. 8 मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, First five year plan for all round development of rural area was formulated during. जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान है, प्रथम पंचवर्षीय योजना जो पूर्ण विकास के लिए बनाई गई थी, वो कब बनाई गई थी? जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो बनाई गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। Option C is right. First five year plan जो है वो फर्स्ट फाइव प्रथम पंचवर्षीय जो योजना थी वो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी। और लास्ट फाइव ईयर प्लान और जो अंतिम पंचवर्षीय योजना है वो थी 2012 से 2017 तक। Now it is converted to NITI Aayog into first January 2015। तो अब जो पहले पंचवर्षीय योजना थी होती थी, अब उसको नीति आयोग में कन्वर्टेड कर दिया गया है और नीति आयोग में 1 जनवरी 2015 से इसको कन्वर्ट कर दिया गया है। नीति आयोग का मतलब है national institute for transforming India. ये हो गए आज के क्वेश्चन फ्रेंड। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब तथा पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी दबा लो ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप कभी भी मिस नहीं करोगे और Nursing Trends questions के वीडियो को कभी भी आप मिस नहीं करोगे।